गुड मॉर्निंग स्टूडेंट्स, मैं doctor Anita Mathur, department of geography, BA honours part two के स्टूडेंट्स के लिए हम Bio Geography के विषय का अध्ययन कर रहे थे और कल की कक्षा में हमने ये देखा था कि जैव भूगोल का विषय क्षेत्र क्या है या उसके अध्ययन के उद्देश्य क्या हैं। उसमें हमने पहले पॉइंट के बारे में अध्ययन किया था जो कि था जैविक विश्व का अध्ययन, और हमने ये देखा था कि जैविक विश्व का अध्ययन कितना आवश्यक है और उसी के आधार पर हम अपने पारिस्थितिक तंत्र के बदलावों को, जीवों की संख्या, उनके विषय क्षेत्र, उनमें क्या चेंजेस आ रहे हैं, उनका अध्ययन करते हैं। उनका अध्ययन हमें क्यों करना आवश्यक है? क्योंकि उन्हीं से हमारे पारिस्थितिक तंत्र का जो बैलेंस है, जो संतुलन है, वो संतुलन कायम रहता है। आज हम सेकंड पॉइंट को डिस्कस करेंगे, वो है पृथ्वी के इतिहास का अध्ययन करना। अब आप ये देखिए कि जैव भूगोल में पृथ्वी के इतिहास के अध्ययन का क्या महत्व है। तो ये जो हमारी पृथ्वी है, इसका इतिहास करोड़ों साल पुराना है, इसका रूप निरंतर परिवर्तित हुआ है और वर्तमान समय में भी इसकी ऊपरी और आंतरिक भाग में निरंतर बहुत सारी प्रतिक्रियाएं, क्रियाएं ये सब चलती रहती हैं और उनके चलने का क्या रिजल्ट रहता है कि इसमें कुछ कुछ बदलाव आते रहते हैं। इनमें से कुछ बदलाव जो होते हैं वो दीर्घकालीन होते हैं, इसलिए हमारी नज़र से नज़र में आते हैं, और कुछ बदलाव इस प्रकार के होते हैं जो कि वर्तमान आ, मतलब आप उसको अभी हम महसूस नहीं कर पा रहे हैं, पर वो धीरे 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 कुछ ना कुछ उस बदलाव की स्थिति हमारे सामने आएगी। तो हमारी पृथ्वी से संबंधित किसी भी तथ्य को जानने के लिए हमें उसके ऐतिहासिक तत्वों का अध्ययन करना आवश्यक होता है। अगर आप किसी भी चीज़ के विषय में कोई चीज़ जानना चाहते हैं तो हम सबसे पहले उसका हिस्टोरिकल एस्पेक्ट्स, उसका हिस्टोरिकल बैकग्राउंड पढ़ते हैं। क्यों पढ़ते हैं? क्योंकि उसके आधार पर हम वर्तमान का अनुमान लगा सकते हैं। अगर हम उसके वर्तमान को जस्टिफाई करना चाहते हैं तो उस वर्तमान को जस्टिफाई करने के लिए सबसे पहले हमें उसके इतिहास का अध्ययन करना पड़ेगा। जब हम पृथ्वी के संदर्भ में बात करते हैं तो हमने ये देखा है कि हमारी पृथ्वी का जब से क्रिएट हुई है उससे वर्तमान समय तक इसमें बहुत तरह तरह के बदलाव आए हैं और वो बदलाव कहीं ना कहीं वर्तमान स्वरूप के लिए रिस्पॉन्सिबल हैं, उसके लिए ज़िम्मेदार हैं। आज हमारे पास एक आंसर होता है अगर हमने इसके हिस्टोरिकल बैकग्राउंड को पढ़ा है कि वर्तमान में ऐसा हो रहा है तो ये किस वजह से हो रहा है, इसके पीछे कौन से एस्पेक्ट्स हैं, कौन से कारण हैं कि ये सारी चीज़ें आज पृथ्वी पर हमें देखने को मिल रही हैं। इसलिए जैव भूगोल का जो दूसरा सबसे इम्पॉर्टेंट एस्पेक्ट है वो क्या है कि हमें यहाँ के ऐतिहासिक जो परिप्रेक्ष्य रहा है, पृथ्वी के इतिहास का अध्ययन है, वो करना अत्यंत आवश्यक है। वो इसके जैव भूगोल का एक परम उद्देश्य है उसको अध्ययन करना, जिससे हम वर्तमान चीज़ों को जस्टिफाई कर सकें। फिर हम आते हैं तीसरे पॉइंट पे, जिसे हमने देखा कि इतिहास का अध्ययन किया। तीसरा पॉइंट क्या है? जीवाश्मों का अध्ययन करना या फॉसिल्स का अध्ययन करना। ये फॉसिल्स क्या है? एक तरह से ये भी जितने हिस्टोरिकल एस्पेक्ट्स रहे हैं उनके बारे में हमें जानकारी देता है। पृथ्वी पर किस प्रकार की परिस्थितियाँ रही होगी, किस प्रकार के जीव रहे होंगे, किस प्रकार की वनस्पति रही होगी, वो हमें साक्ष्य जो है, जो एविडेंस है, वो हमारे लिए जीवाश्मी है। हम लोग अखबार में पढ़ते रहते हैं, आए दिन खबरें आती रहती है कि इस प्रकार के जीवों के जीवाश्म मिले, इस प्रकार की वनस्पति के जीवाश्म मिले जो इतने हज़ारों साल पुराने थे। तो हम ये अनुमान लगा लेते हैं कि पृथ्वी पर हज़ारों साल पहले किस प्रकार के जीव पाए जाते थे। अब आप ये देखिए कि डायनासोर के बारे में आपने पढ़ा है, जुरासिक पार्क एक फिल्म बनी थी, आपने भी शायद देखी होगी। तो उन डायनासोर्स के बारे में कैसे हमारे दिमाग में आया कि इतना विशाल जीव कभी पृथ्वी पर रहा है और उसका विलुप्तीकरण हो गया, ये हमें किससे पता लगा? जब हमने उन, हमें इनके जीवाश्म मिले डायनासोर्स के, उन जीवाश्मों का जब डिटेल अध्ययन किया गया तो हमें ये पता लगा कि हमारी पृथ्वी पर इतना विशाल जीव भी कभी रहता था और इस प्रकार के भौगोलिक बदलाव हुआ, ज्योग्राफिकल चेंजेस हुए कि इतने बड़े जीव भी हमारी पृथ्वी से विलुप्त हो गए। परंतु हमें अपने आगे के अध्ययन के लिए ये सारे साक्ष्य हमारे लिए बहुत इम्पोर्टेंट है कि किस प्रकार से आ, ये ऐसी कौन सी घटना हुई, तो हम पृथ्वी के वर्तमान का भी उससे अनुमान लगा सकते हैं। इसी प्रकार जब हम फॉसिल फ्यूल की बात करते हैं, जीवाश्म ईंधन की बात करते हैं, तो हमारे सामने ये आता है कि अगर हम प्रेजेंट में अगर हम देखें पृथ्वी पर, तो जितने भी ईंधन है या जितने भी फ्यूल हैं, ज़्यादातर वो फॉसिल फ्यूल के रूप में, जीवाश्म अध्ययन के रूप, ईंधन के रूप में हमारे सामने है। अब हम ये देखते हैं इनका निर्माण कब हुआ, किन क्षेत्रों में हुआ, कौन से कारण रिस्पॉन्सिबल थे। फॉर एग्जाम्पल हम ये देखते हैं कि वेस्टर्न राजस्थान में बड़ी मात्रा में प्राकृतिक तेल के, कोयले के, प्राकृतिक गैस के भंडार मिले हैं, जबकि वर्तमान स्थिति में अगर देखा जाए तो ये क्षेत्र जो है ये डेजर्ट एरिया है, यहाँ पर कोई बहुत ज़्यादा वनस्पतियाँ और ये सब नहीं पाया जाता है इस समय। परंतु ये हमने देखा, अगर हमने पृथ्वी के इतिहास का या इन जीवाश्मों का अध्ययन किया तो हमारे सामने क्या बात आई कि ये क्षेत्र जब पृथ्वी पर ये ड्रिफ्ट नहीं हुआ था तब ये क्षेत्र जो है ये भूमध्य रेखा के पास था। और ये हमने वैगनर्स थ्योरी जब पढ़ी तो हमें ये चीज़ और क्लियर हो गई कि ये क्षेत्र भूमध्य रेखा के पास था, इसलिए यहाँ पर सदाबहार वनस्पति पाई जाती होगी। वर्ष भर पर्यंत हरे भरे रहने वाले वृक्ष पाए जाते होंगे जिनकी पत्तियाँ चौड़ी होती होंगी, तने मोटे होते होंगे। और जब यहाँ पर इस प्रकार का कुछ घटना घटी कि ये चीज़ जो थी ये पृथ्वी पर गिरकर समाप्त हो गई, ये पृथ्वी के ऊपर कोलैप्स हो गई, धीरे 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 इस पर मिट्टी की परतें जमती रही और हज़ारों साल बाद ये सारा जो मटेरियल जो वृक्षों के रूप में ज़मीन में गिरा था ये कन्वर्ट हो गया। ये तापमान की वजह से और इनमें जो रासायनिक क्रियाएं हुई, ग्रेजुअली ये जीवाश्म ईंधन के रूप में, फॉसिल फ्यूल के रूप में कन्वर्ट हो गया, जो आज हमारे सामने है कोयले के रूप में, प्राकृतिक गैस के रूप में, प्राकृतिक तेल के रूप में। और हम इसका पूरी तरह से हमारा जो जितना भी ईंधन की आवश्यकताएं हैं वो इन्हीं के द्वारा पूरी होती है। तो इस प्रकार के बहुत सारे एग्जाम्पल्स हमें हमारी पृथ्वी पर मिल जाएंगे। तो हम ये देखते हैं कि फॉसिल्स का या जीवाश्मों का अध्ययन जो है वो जैव भूगोल के लिए एक बहुत महत्वपूर्ण तत्व है, क्योंकि इससे हमें पृथ्वी के इतिहास का अनुमान लगता है, किस प्रकार के जीव रहे होंगे, किस प्रकार की वनस्पतियां रही होंगी, कौन से वो फैक्टर्स थे, कौन से फैक्टर्स इसके लिए रिस्पॉन्सिबल हैं कि ये जीव ख़त्म हुए, कौन सी ज्योग्राफिकल इस प्रकार की घटनाएं हुई कि इतना बड़ा जो क्षेत्र था या इतने बड़े जो सदाबहार वन थे वो ऐसी उसकी लोकेशन बदली, किस प्रकार से ड्रिफ्ट हुआ और उस ड्रिफ्ट के द्वारा ये क्षेत्र जो है वेस्टर्न राजस्थान वाला क्षेत्र बना, जहाँ पर वर्षा की कमी थी और बहुत ज़्यादा मिट्टी होने की वजह से ये सब चीज़ें ज़मीन में दबती चली गईं। अंदर टेम्परेचर की वजह से और नमी की वजह से जो जितनी भी रासायनिक क्रियाएं हुई उसका क्या रिज़ल्ट हुआ कि ये सारी चीज़ें जो है वो फॉसिल फ्यूल के रूप में बदल गई। तो अगर हम पूरे विश्व में भी देखें इस प्रकार की आपको घटनाएं कई जगह दिखाई देंगी जहां पर भी इस प्रकार के फ्यूल्स पाए जाते हैं। तो इसलिए हम अगर इन सभी चीज़ों की वर्तमान स्थिति को जस्टिफाई करना चाहते हैं तो हमें किसी भी क्षेत्र का जो जितने भी वहाँ पे जीवाश्म पाए जाते हैं उनका अध्ययन करना हमारे लिए आवश्यक है। इसलिए जैव भूगोल में हम इसका अध्ययन ही नहीं करते हैं, साथ ही साथ हम इसके संरक्षण के उपाय भी करते हैं ताकि डायरेक्टली या इनडायरेक्टली हम इसको ख़त्म नहीं करते, हम इसे रिक्रिएट नहीं कर सकते। ये आज जो हमारे सामने स्थिति है ये हज़ारों साल के बाद इस प्रकार की स्थिति में आए हैं। अगर आज फॉसिल फ्यूल्स ख़त्म हो जाते हैं तो हम उसको रिक्रिएट नहीं कर सकते हैं और हमें पता है कि इसके जो भंडार हैं वो एक लिमिटेड मात्रा में हमारे सामने हैं, अनलिमिटेड नहीं है ये। इनके जो रिजर्व्स हैं वो एक लिमिटेड रूप में हमारे सामने हैं। इसलिए अगर हमने इसका बहुत ही अमर्यादित रूप में यूज़ शुरू कर दिया और हमने इनको ख़त्म कर दिया तो हम इसको रिक्रिएट नहीं कर सकते हैं। इसलिए जैव भूगोल का एक बहुत महत्वपूर्ण उद्देश्य क्या है? इन फॉसिल्स का अध्ययन करना, इनको संरक्षित करना, इनसे भविष्य का अनुमान लगाना और हमें ये देखना है कि किस प्रकार से हम इनको ख़त्म नहीं करना है, क्योंकि यहाँ पे हम इसको वापस रिक्रिएट नहीं कर सकते। तो ये एक बहुत इम्पॉर्टेंट टॉपिक है जैव भूगोल के अध्ययन के में। कल के लेक्चर में हम अपने आगे के इसके जो विषय क्षेत्र है जैव भूगोल का, उसके बारे में पढ़ेंगे। Thank you.